नमस्कार दोस्तों, मैं umesh sharma chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसे कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि सैटरडे को हमारी एक धमाकेदार वीडियो आने वाली है, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने loss को प्रॉफिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। और दोस्तों पहले आपको बता देता हूं कि loss प्रॉफिट इस गेम का पार्ट है, loss सबको होता है, बट जो loss को प्रॉफिट में कन्वर्ट करता है वो ही एक रियल ट्रेडर है। और ये स्ट्रेटेजी दोस्तों मैं आपको सिखाने वाला हूं, क्योंकि आपने अभी रिसेंटली कुछ दिनों में देखा होगा कि पहले मुझे loss हो रहे थे, loss को इंट्राडे में मैं किस तरीके से प्रॉफिट में कन्वर्ट करता था वो मैं आपको बताने वाला हूं। और आपके साथ भी ऐसा होता होगा कि यार जब भी आप ट्रेड करते हो आप देखते हो कि यार शुरू में दो ट्रेड करे, दोनों में मजा नहीं आया, दोनों में loss हो गया, चाहे आपके एनालिसिस सही थी, बट उस एनालिसिस सही होने के बावजूद भी जब आपको loss होता है तो कहीं ना कहीं आप ना आपको लगता है कि यार मेरे को आज ट्रेड नहीं करना चाहिए, कहीं ना कहीं आपका मन टूट जाता है। बट दोस्तों जो स्ट्रेटेजी मैं आपको बताने वाला हूं लास्ट में आपको उससे काफी हद तक मैं आपको बोलना चाहूंगा कि आप अपनी पोजीशन प्रॉफिट में ही कन्वर्ट करेंगे। साथ साथ मैं डायरेक्शन के भी बारे में बताना चाहूंगा कि कैसे आप डायरेक्शन को पकड़ सकते हैं, ट्रेंड के साथ चल सकते हैं, क्योंकि मार्केट में या स्टॉक मार्केट में बात करें तो ट्रेंड is your friend, और ट्रेंड को फ्रेंड कैसे बनाना है उसके बारे में भी चर्चा करना चाहेंगे। तो आज की वीडियो काफी एजुकेशनल है, इसे शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो सबसे पहले हम आपको कुछ चीजें हैं जो बोर्ड पे समझाना चाहेंगे, कुछ ऐसी स्ट्रेटेजी जिसको आपको फॉलो करना है। तो देखिए क्या होता है कि मैं डायरेक्टली बोर्ड पे जाता हूं और यहाँ पे समझाता हूं आपको कि क्या क्या चीजें आपको फॉलो करनी है। अब देखो हर बंदे का ना ट्रेडिंग करने का स्टाइल अलग होता है। कोई कहता है भाई मैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे काम करना ज़्यादा पसंद करता हूँ, कोई कहता है भाई मेरे को कैंडल स्टिक बहुत पसंद है, कोई कहता है यार मैं तो इंडिकेटर बेस पे काम करना पसंद करता हूँ। हर बंदे का ट्रेडिंग स्टाइल अलग अलग होता है। बट अगर मैं अपने स्टाइल की बात करूँ, ट्रेडिंग स्टाइल की बात करूँ, तो भाई मैं कैंडल स्टिक पे भी फोकस ज़्यादा करता हूँ, मैं ट्रेंड लाइन पे भी अपना ट्रेड बनाता हूँ, मैं सपोर्ट रेजिस्टेंस को भी फॉलो करता हूँ। इसके साथ साथ मैं इंडिकेटर को भी यूज़ करता हूँ एज अ मतलब प्रॉफिट ट्रेल के लिए। तो मैं मिक्स चीज़ें यूज़ करता हूँ, मैं सिर्फ एक चीज़ के ऊपर डिपेंड नहीं करता, मैं सारी चीज़ें देखता हूँ। अब सारी चीज़ें जब आप देखते हो, क्योंकि देखो हमने सारे अपने कोर्सेज में सारी चीज़ें भी समझाई है कि कैसे आप ट्रेंड लाइन को फॉलो करें, कैसे सपोर्ट रेजिस्टेंस देखें, कैसे Candlestick pattern देखें, और साथ और साथ साथ कैसे आप टाइम फ्रेम के एनालिसिस करें, टाइम फ्रेम के कॉम्बिनेशन को समझे। तो ये सारी चीज़ों का मिक्सचर से जब आप ट्रेड करते हैं तो वहाँ पे आपके प्रॉफिटेबल होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। अब एग्जाम्पल के तौर पे मैं कुछ चीज़ें हैं जो आपको बताना चाहूँगा। तो यहाँ पे मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ सपोर्ट और रेजिस्टेंस का, क्योंकि ज़्यादातर जो है वो सपोर्ट और रेजिस्टेंस को फॉलो करते ही हैं, चाहे कोई कैंडलस्टिक करता है नहीं करता, कोई इंडिकेटर करता ही नहीं करता, बट वो सपोर्ट और रेजिस्टेंस तो फॉलो करते ही हैं। अब सपोर्ट और रेजिस्टेंस की एक स्ट्रेटजी है दोस्तों जिसके बारे में बात करना चाहूंगा। ये कोई ऐसी स्ट्रेटजी नहीं है जो आपको नहीं आती हुई, आपको आती होगी, बट आप उसको यूज में नहीं लाते होंगे। अब क्या होता है, मान के चलो कि आपने देखा कि भाई निफ्टी बैंक निफ्टी का चार्ट है, कोई भी चार्ट है, आप देख रहे हो कि बाजार एक रेंज में चल रहा है। अब बाजार एक रेंज में चला तो आपने देखा कि यार यहाँ से 44,700 का बैंक निफ्टी का एक रेजिस्टेंस बनता है, आपने देखा। और जैसे ही मार्केट यहाँ से गई 44,770 तक गई तो आपने देखा कि भाई मेरा रेजिस्टेंस जो है वो ब्रेक हो चुका है, अब मुझे यहाँ पे बाय पोजीशन बना लेनी चाहिए। ठीक है, बहुत सिंपल है। आपने देखा रेजिस्टेंस लेवल है और रेजिस्टेंस के ऊपर आप क्या करते हैं, डायरेक्टली अपनी बाय पोजीशन बनाते हैं। सिंपल है जी, इसमें कोई गलत तो नहीं है, सारे ऐसी बाय पोजीशन बनाते हैं। अब जैसे बाय पोजीशन बनाते हैं तो आप कोई ना कोई स्टॉप लॉस रखते होंगे। आपने देखा कि यार कोई पेनिट्रेट कैंडल है, बुलिश कैंडल, इसके लो का स्टॉप लॉस रख लेता हूँ। कोई देखता है यार एक दिन पहले जो लो बना था, मान के चलो कि भाई forty four thousand six fifty का लो बना था, तो आप कहते हो जी मेरा स्टॉप लॉस ये हो सकता है। हर बंदे का ना स्टॉप लॉस अलग अलग होता है, कोई छः सौ का लगाएगा, कोई साढ़े छः सौ का लगाएगा, कोई सात सौ का लगाएगा, कोई दस बीस पॉइंट नीचे लगाएगा, कोई सौ पॉइंट नीचे लगाएगा। सबके हिसाब से आप अपना स्टॉप लॉस लगाते हैं, वो डिपेंड करता है कि आप प्रॉफिट कितना देख रहे हैं। अब आपने देखा कि यार forty four thousand seven seventy पे बाय कर लेता हूँ और मेरा जो टारगेट है मुझे लग रहा है कि forty four thousand nine hundred तक जा सकता है। आपने एक टारगेट जो था वो सेट कर लिया कि भाई ये टारगेट लग सकता है और एक स्टॉप लॉस लगा लिया। अब हुआ क्या कि बाजार जैसे ही ऊपर गया और वहाँ से सीधा नीचे आया और आपका स्टॉप लॉस जो था वो खा गया। अब आपका स्टॉप लॉस खाएगा तो आप क्या, आपको क्या लगेगा, बहुत बुरा, यार मैंने लिया था, मुझे लग रहा था कि नौ सौ रुपये तक जा सकता है, सात सौ का स्टॉप लॉस लगा रखा था, पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाया था, वो ट्रिगर्ड हो गया। अब आपने क्या करा, आपका दिमाग खराब। अब क्या होता है कि जैसे ही स्टॉप लॉस ट्रिगर्ड होता है कि मार्केट की जो दिशा चेंज होती है तो वहां से आपका जो ट्रेंड था, यानी कि आपकी जो एक मार्केट को देखने का, मार्केट आपको जो बुलिश लग रही थी वहां से मार्केट आपको बेरिश लगने लग जाएगी। ऐसा कई बार होता है, जो मेरे साथ भी होता है कई बार। तो कई बार आप क्या करेंगे, यहाँ पे सेल पोजीशन बनाएंगे और जैसे ही मार्केट जो हाई होगा उसका स्टॉप लॉस रख लेंगे। कई लोग इस तरीके से भी काम करते हैं। मार्केट फिर ऊपर गया और यहाँ से आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर्ड हो गया। अब आपने बोला कि भाई मैंने बाय करा था तो भी स्टॉप लॉस गया, मैंने सेल करा तो भी स्टॉप लॉस गया, कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि आजकल मार्केट में ना स्टॉप लॉस हंटिंग बहुत ज़्यादा हो रही है। अगर आप देख रहे होंगे आपके भी स्टॉप लॉस बहुत जल्दी लग रहे होंगे। एक तो कुछ लोग हैं जो स्टॉप लॉस लगा ही नहीं रहे, वो तो और महान है, उनकी तो बात ही मत करो, उनका तो सीधा जीरो ही होता है ऑप्शन अगर बाय करते हैं। पर स्टॉप लॉस लगाना जरूरी है। मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो एक्चुअल में ट्रेडर है, जो रियल ट्रेडर है, जो स्टॉप लॉस लगा के चलते हैं। तो स्टॉप लॉस हंटिंग बहुत हो रही है, तो जिसकी वजह से लोगों को परेशानी हो रही है, सबको हो रही है। अब मैं आपको एक स्ट्रेटेजी बताता हूँ जो मैं इस तरीके से काम करता हूँ, बिल्कुल ध्यान से रखिएगा। इसी स्ट्रेटेजी से मैंने कल भी ट्रेड करा था और अच्छा खासा पैसा मेरे एक ट्रेड में बन गया था। हुआ क्या, अब आप देख रहे हो कि भाई बाजार की एक रेंज है, अब एक रेंज है तो आप क्या करते हो, रेंज में बाय करते हो, मार्केट नीचे गई आप सेल करते हो, या सेल नहीं भी करते ठीक है, आपने बाय कर लिया, एसएल कट गया आपका। जब दूसरी बार बाजार ऊपर जाता है तो वहां पे आप क्या कर सकते हो, अपनी बाय पोजीशन बना के लो का स्टॉप लॉस लगा लो। यहाँ पे मैं एक चीज आपको बताना चाहूंगा जिसको आपको का, शायद मुझे लगता नहीं है काफ़ी लोग मानेंगे और फंड की वजह से हो सकता है काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम हो। तो यहाँ पे ना आपको जो थोड़ा सा चेंजेस करने पड़ेंगे वो अपने फंड को लेके करने पड़ेंगे या फिर आपको अपनी क्वांटिटी को लेके करना पड़ेगा। यहाँ पे ना मैं कई बार ऐसा करता हूँ कि मान के चलो कि अगर मैं पहली बाय पोजीशन बना रहा हूँ तो हंड्रेड क्वांटिटी में काम कर रहा हूँ, हंड्रेड क्वांटिटी में काम करा, मार्केट आया, स्टॉप लॉस हिट हो गया। जैसे ही बाजार दोबारा वो ऊपर जाता है तो वहाँ पे मैं अपनी क्वांटिटी टू हंड्रेड से थ्री हंड्रेड कर देता हूँ। अब मान लो आप एक लॉट में काम कर रहे हैं तो दो में कर सकते हैं, तीन में कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि सेकंड टाइम में अगर बाजार एक डायरेक्शन लेता है तो वहाँ पे आपका बड़ा पैसा बन सकता है।
तो जब क्या होता है कि बाजार एक बार स्टॉप लॉस हंटिंग करेगा तो दूसरी बार बाजार ऊपर जाएगा, हो सकता है वापस से नीचे जाए, बट अगर बाजार दूसरी बारी में सस्टेन होता है या तीसरी बारी में सस्टेन होता है वहाँ पे, तो यहाँ से पूरे पूरे चांसेस है कि मार्केट एक पूरी डायरेक्शन ले लेगा। ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, मार्केट एक डायरेक्शन लेगा, हमेशा मार्केट एक डायरेक्शन लेता है जब वो पहली बार स्टॉप लॉस ट्रिगर करता है। कल भी ऐसा ही हुआ था हमारे साथ कि भाई स्टॉप लॉस कटा और उसके बाद सीधा सीधा 44,950 के ऊपर गया और वहीं से ही मार्केट ने 45,400 के आसपास का, 383 के आसपास का हाई बना दिया, 400 450 पॉइंट की तेजी आई। अब मान लो कि यहाँ पे आपका जो स्टॉप लॉस था वो 100 पॉइंट का था, मान के चलो, ठीक है जी, 100 पॉइंट का आपका एक स्टॉप लॉस था वो ट्रिगर्ड हो गया और यहाँ पे आपको जी नुकसान हो गया। अब मान के चलो आपने 100 क्वांटिटी ले रखी है और 100 पॉइंट का एसएल है, पचास साठ पॉइंट आपका जो ऑप्शंस था वो डिके हुआ, तो वहाँ पे आपको जो नुकसान हुआ पाँच छः हज़ार, जो भी आपका एक एक फंड था, मतलब जो भी क्वांटिटी थी उसके अकॉर्डिंगली आपको नुकसान हुआ। अब नुकसान हुआ मान लो पाँच हज़ार के आसपास का नुकसान हो गया आपको, मान के चलो। अब पाँच हज़ार का नुकसान हुआ, जब सेकंड टाइम में ये क्या करेगा, अपना हाई ब्रेक करेगा, तो वहाँ पे आप अपनी क्वांटिटी को इंक्रीज कर सकते हैं। नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बट वहाँ पे आपको सौ पॉइंट के लिए ट्रेड नहीं करना है, ध्यान में रखना। वहाँ पे आपको इस जो डिफरेंस है, दोनों के बीच का डिफरेंस है, उसका एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट का टारगेट लेके चलना है। मान के चलिए forty four thousand seven hundred का रेजिस्टेंस है और forty four thousand three hundred का सपोर्ट है, तो फोर हंड्रेड पॉइंट का डिस्टेंस हो गया, डिफरेंस हो गया। तो यहाँ पे एटलीस्ट आपको 200 पॉइंट का तो टारगेट लेके चलना ही पड़ेगा, जिसमें 100 पॉइंट तो आपके यहाँ से रिकवर हो जाएंगे, जो स्टॉप लॉस हुआ है उस वो कहीं कवर हो जाएंगे, और 100 पॉइंट का आपका फ्रेश प्रॉफिट होगा। दूसरे केस में दोस्तों मैं तो सिर्फ 400 पॉइंट की बात कर रहा हूँ, यहाँ पे जो डिफरेंस हो सकता है वो 1000 पॉइंट का भी हो सकता है, 500 पॉइंट का भी हो सकता है। तो अगर 1000 पॉइंट का डिफरेंस होगा रेजिस्टेंस और सपोर्ट के बीच में डिफरेंस का, तो उसका 50% भी लेता है, तो यहाँ पे 500 पॉइंट्स बनते हैं। तो अगर आप 500 पॉइंट या 400 पॉइंट भी लेते हैं तो दोस्तों वो एक जो आप एक रैली लेते हैं, जो प्रॉफिट ट्रेल करते हैं, वो एक बड़ा हो सकता है, जिसमें आपका जो नुकसान था 5000 का पहले हुआ है, वो हो सकता है कि 15 से 16,000 का प्रॉफिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी है, मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ और इसी तरीके से मैं पैसा बना रहा हूँ। शुरू में आपने देखा होगा नुकसान होता है, बट बाद में मैं कैसे कवर कर लेता हूँ, क्योंकि अभी बाजार अभी क्या कर रहा है, स्टॉप लॉस हंट कर रहा है, क्या कर सकते हैं, कोई कोई आप कुछ कर ही नहीं सकते उसमें। बट यहाँ पे आपको कभी भी डिमोटिवेट नहीं होना है। जब भी आपका एक एसएल कटता है कोई बात नहीं, कटने दो, जब दूसरी बार आपका सेटअप बनता है तो उसमें आपको ट्रेड लेना बनता है। ये तो हो गया जी सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर। अब यहाँ पे अगर हम कैंडल स्टिक की बात करें तो कुछ और स्ट्रेटजी है जो मैं इसके बारे में डिस्टेंस आपको डिस्कस करना चाहता हूँ आपके साथ। तो वो ये है कि आप दो चीज़ें देखिए, पंद्रह मिनट, तीस मिनट और आवरली का चार्ट आप लगा के चलिए, आप ये चार्ट देख के चलिए। अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं इंट्राडे में, या फिर आप S T B T B T S T trade लेना चाहते हैं, यानी कि sell today buy tomorrow, buy today sell tomorrow. अब यहाँ पे आपको क्या देखना है, सबसे पहले आपको पंद्रह मिनट का चार्ट देखना है कि चार्ट में अगर मान लो कि कोई स्टॉक है या फिर इंडेक्स है, उसका ट्रेंड अप है। अब ट्रेंड अप है तो आपको देखना है कि भाई कोई इंट्राडे में कोई बेरिश इवनिंग स्टार या कोई भी रिवर्सल पैटर्न तो नहीं देखने मिल रहा, तो वहां पे आप क्या कर सकते हैं, ट्रेंड को रिवर्स कर सकते हैं।
अब एक बार क्या, कई बार आपको देखने को मिला होगा कि मान लो कि मार्केट जा रही है 44,700 के आसपास, यहाँ पे आपको एक इवनिंग स्टार पैटर्न देखने को मिला जिसमें आपको 44,600 के नीचे इसने बोला कि भाई आप सेल पोजीशन बना सकते हो। अब जिसको कैंडलस्टिक के बारे में नॉलेज नहीं है दोस्तों वो इससे रिलेट नहीं कर पाएंगे। अगर आपको कैंडलस्टिक सीखनी है तो हमारा कोर्स है, उसमें आप कैंडलस्टिक भी सीख सकते हैं। अब 44,600 के नीचे अगर आपको लग रहा है कि भाई पोजीशन शॉर्ट बनती है, इवनिंग स्टार बना हुआ है, 44,700 का स्टॉप लॉस है, तो यहाँ से आपका जो टारगेट है मान लो 100 पॉइंट का है 44,500, तो आप ये मत सोचो कि मैं 44,500 का यहाँ पे मैं टारगेट लगा दूंगा। यहाँ पे आपको टाइम फ्रेम के कॉम्बिनेशन के साथ भी अब खेलना पड़ेगा। कैसे खेलना पड़ेगा अब मैं आपको बताता हूँ कैसे प्रॉफिट को ट्रेल करेंगे उसके बारे में। अब मान लो कि यहाँ पे इवनिंग स्टार बना 15 मिनट के चार्ट पे, राइट। अब आप 30 मिनट का चार्ट चेक करोगे, हो सकता है कि 30 मिनट के चार्ट में यहाँ पे शूटिंग स्टार बन गया हो, तो जहां पे आप प्रॉफिट बुक कर रहे होंगे वहां पे वो बता रहा होगा कि भाई और पोजीशन आप यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हैं। देखो अब बहुत ज़्यादा डिटेल में यहाँ पे कराऊंगा तो फिर कोर्सेज में मैंने बहुत डिटेल में कराया हुआ है, तो अगर इस टॉपिक को कवर कराऊंगा तो कम से कम एक डेढ़ घंटा लग जाएगा, एक डेढ़ घंटे की वीडियो बन जाएगी। बट मैं शॉर्ट में ही बता रहा हूँ आपको, डिटेल में कोर्स में बताया हुआ है कि भाई शूटिंग स्टार बना, कैंडल बनी बेरिश, इसका लो कटेगा तो आप सेल करेंगे। तो नॉर्मली 44,500 के आसपास आपको प्रॉफिट बुक करना चाहिए था, बट एक्चुअल में 30 मिनट का चार्ट कह रहा है भाई 44,500 पे तो और बेचो, यहां से टारगेट जो है वो 44,300 के आसपास का आ सकता है। फिर आपका आवरली चार्ट लगाओ, इस तरीके से ना टाइम फ्रेम के कॉम्बिनेशन को बढ़ाओ, तो यहाँ पे जो आपका स्टॉप लॉस 100 पॉइंट का था वो स्टॉप लॉस तो आपका 100 पॉइंट का ही रहेगा, बट टारगेट आपका 100 की जगह 300 और 400 का भी हो सकता है। मैं भी दोस्तों इस स्ट्रेटेजी पे काम करता हूँ, मैं भी टाइम फ्रेम के कॉम्बिनेशन के साथ खेलता हूँ, इससे मुझे काफ़ी पैसा बनता है। मैं कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो सेट करना चाहता हूँ दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको डायरेक्टली लेके जाता हूँ, यहाँ पे डायरेक्टली फिन निफ्टी के चार्ट पे, और मैं यहाँ पे 15 मिनट का चार्ट आपके लिए लगा देता हूँ। अब जब 15 मिनट का चार्ट देखते हैं एग्जांपल के तौर पे, यहाँ पे देखेंगे, ये देखेंगे 15 मिनट का चार्ट है। अब 15 मिनट के चार्ट पे एक पैटर्न बना है, यहाँ पे देखेंगे, इसको बोलते हैं दोस्तों बुलिश हरामी पैटर्न। ये देखेंगे बुलिश हरामी पैटर्न है। अगर यही पैटर्न दोस्तों 30 मिनट पे या आवरली के चार्ट पे नहीं बना हुआ था, बट ये पैटर्न हमें किसमें मिला, 15 मिनट के चार्ट पे। अब जैसे ही बुलिश हरामी मिला वहां से बाजार में एक डायरेक्शन आई और यहाँ पे हमने क्या करा, प्रॉफिट को बुक कर लिया। यहाँ पे तो प्रॉफिट बुक करा, बट अगर यही चीज हम 30 मिनट या आवरली के चार्ट पे देखते हैं तो यहाँ पे कोई भी पैटर्न नहीं मिलता। एग्जाम्पल के तौर पे कुछ और चीजें हैं जो मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा। ये एक ट्रेंड हम यहाँ पे देख लेते हैं, ये देखेंगे अब मॉर्निंग ये एक पैटर्न बना है जिसको बोलते हैं हैमर। ये एक हैमर पैटर्न है, हैमर की वजह से बाजार में एक बड़ी तेजी देखने को मिली। तो हैमर के हिसाब से तो आपको कहीं ना कहीं यहीं पे ही एग्जिट कर लेना चाहिए था, बट अगर मैं डायरेक्टली अगर देखूं तो ये जो है, मैं आपको टाइमिंग इसकी देख लेता हूँ, यहाँ पे बताता हूँ, ये 31 अगस्त का चार्ट है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे वन आवरली का चार्ट आपके लिए लगा देता हूँ। वन आवरली का चार्ट लगाऊंगा तो डायरेक्टली यहाँ पे एक और पैटर्न देखने को मिल रहा है जिसको बोलते हैं मॉर्निंग स्टार टाइप का पैटर्न यहाँ पे हमें देखने को मिला है। तो उसके अकॉर्डिंगली जहां पे हमें प्रॉफिट बुक करना चाहिए था वहां पे ये बता रहा है कि एग्जैक्टली प्रॉफिट एटलीस्ट यहाँ पे बनता है। तो जो आप प्रॉफिट यहाँ बुक करने वाले थे, अगर आप आवरली चार्ट देखते हैं तो वहां पे आपको प्रॉफिट और भी ऊपर का देखने को मिला। वहीं पे अगर आप 30 मिनट का चार्ट लगाते हैं तो 30 मिनट के चार्ट पे भी आपको यहाँ पे एक पैटर्न देखने को मिला जिसको बोलते हैं, एग्जैक्टली मैं यहाँ पे बात करना चाहूंगा, इसको बोलते हैं बुलिश हरामी। तो इसके हिसाब से भी टारगेट यहाँ पे बनता था। मुझे लग रहा है काफ़ी लोग मेरे से रिलेट नहीं करेंगे यार कि भाई क्या बातें कर रहे हो, हमें कुछ समझ ही नहीं आ रहा, बट यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में बात कर रहा हूँ। अब ये वो चीज़ें हैं जो दोस्तों थोड़ा सा जो जिसको टेक्निकल के बारे में नॉलेज होगी वो उसे अच्छी तरीके से जान सकता है। यहाँ पे 30 मिनट का चार्ट जो है, 30 मिनट के चार्ट पे भी बुलिश हरामी पैटर्न बना है जो कि आपको बता रहा है कि बाजार में और तेजी देखने को मिल सकती है। कहने का मतलब मेरा दोस्तों ये है कि कभी भी एक टाइम फ्रेम का चार्ट पर मत देखो, उसके साथ साथ टाइम फ्रेम चेंज करते रहो, जिससे आप अपने प्रॉफिट को ट्रेल कर सकते हैं, जहाँ पे एक डायरेक्शन आप पकड़ सकते हैं। जहाँ पे आपको 100-150 पॉइंट लेने थे वहाँ से आप 300-400 पॉइंट लेके निकलेंगे। तो अगर मान लो कोई आपने एक ट्रेड बनाया जिसमें आपको नुकसान हुआ है, तो दूसरा ट्रेड पकड़ के प्रॉफिट को ट्रेल करके आप वहां से अपने लॉसेस को कवर कर सकते हैं। अब ये जो चीज़ें हैं दोस्तों, ऐसा नहीं है कि आप, आप ऐसे सीख जाओगे, इसके लिए थोड़ा सा डिटेल में जाना पड़ेगा, आपको बेसिक से चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी। और अगर आपको बेसिक से चीज़ें पढ़नी है तो क्या कर सकते हैं, आप डायरेक्टली जा सकते हैं। आप ये हमारा कोर्स है Technical Analysis का, नीचे एक नंबर दिया होगा उस पर आप बात कर सकते हैं, नहीं तो ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा। वहाँ पे हमारा कोर्स है 7999 का Technical Analysis का। ये कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें 28 वीडियोस 10 आवर्स का कोर्स है, जिसमें candlestick, chart pattern, indicator, Dow theory, Elliott wave theory, time frame का combination, demand supply, psychology, price action बहुत ज़्यादा डिटेल में समझाया हुआ है। अगर आप इसको सीख लेते हैं तो दोस्तों जो आपको भी डाउट आ रहा है वीडियो के दौरान कि भाई मेरे को समझ में नहीं आ रहा आप क्या कह रहे हैं, इसको थोड़ा सा डिटेल में जानना चाहते हैं, तो ये कोर्स आप कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों आपको बोलना चाहूँगा कि बहुत सारी स्ट्रेटजीज हैं, सिर्फ ये स्ट्रेटजी नहीं है, कैंडलस्टिक की, सपोर्ट रेजिस्टेंस की, ट्रेंड लाइन भी है और भी बहुत सारी चीज़ें, इंडिकेटर की स्ट्रेटजी है, बट एक वीडियो में कवर करना ना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा, तो फिर आप चीज़ें ना आपके ऊपर से जाने लग जाएंगी। एक जो बंदा है, जो ट्रेडर है, जिसको थोड़ा टेक्निकल्स के बारे में नॉलेज है, वो तो समझ लेगा, बट एक फ्रेशर को समझने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगी। बाकी आज का टॉपिक मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ। बता दिया मैंने कैसे आप सपोर्ट रेजिस्टेंस के हिसाब से या कैंडलस्टिक के हिसाब से थोड़ा सा प्रॉफिट को ट्रेल कर सकते हैं। एक डायरेक्शन में बैठो, मेरे हिसाब से ज़्यादा बेटर रहेगा। डायरेक्शन बेस्ड ट्रेडिंग मेरे ख्याल से ज़्यादा बेटर है। चिंदी चोरी करोगे 50-60 पॉइंट लेगोगे, कोई फ़ायदा नहीं है। एग्जैक्टली एक ना आप एक ट्रेंड को पकड़ो, ट्रेंड जब तक पकड़ोगे तब तक आप बेटर रहोगे। ट्रेंड के साथ खेलो। अभी मेरे पास ना क्वांटिटी है बैंक निफ्टी की, मैंने कॉल है होल्ड कर रखी है। रीज़न क्या है, क्योंकि मुझे ट्रेंड पॉजिटिव लग रहा है। ज़्यादा से ज़्यादा नीचे आ जाएगा तो काट दूंगा, नहीं तो अगर बाजार में तेजी रही तो दोस्तों कुछ पोजीशन अपनी होल्ड करूंगा। तो ट्रेंड अगर पॉजिटिव होगा तो मुझे भी अच्छा खासा पैसा आता रहेगा। तो बाकी दोस्तों अभी कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो नीचे नंबर है उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आशा करूंगा आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।